नमस्कार, मैं हूं आपके साथ में श्वेता गर्ग और आप देख रहे हैं prime tv. आइए आज चुनावी चर्चा की तरफ रुख करते हैं और चुनावी चर्चा के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हिस्सेदारी मोर्चा के संयोजक और सह संयोजक इंजीनियर सुनील कुशवाहा और रामधानी बिंद। उनसे जानेंगे कि किस तरीके से आने वाला जो 2022 का जो चुनाव है उसमें किस तरीके से वो अपने भागीदारी निभा रहे हैं, किस तरीके से वो बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हैं। तो आइए सीधे रुख करते हैं हिस्सेदारी मोर्चा के संयोजक और सह संयोजक की तरफ से। तो सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में, चुनावी चर्चा के इस शो में। हम आपसे आज ये सबसे पहले जानेंगे कि आप किस तरीके के आयोजन कर रहे हैं। अभी आ, आने वाले 2022 एक बहुत ही बड़ा एक चैलेंज है, क्योंकि अभी एक विपक्षी पार्टियों ने भी अपने अपने कमर कस ली है। अब आप किस तरीके से अपनी पार्टियों को सपोर्ट कर रहे हैं? तो हम सीधे पहले बात करेंगे इंजीनियर सुनील कुशवाहा से। तो आप हमें बताएं कि आप अभी किस तरीके के सम्मेलन करने जा रहे हैं और किस तरीके से आप बीजेपी को सपोर्ट करेंगे।
चार दिसंबर को बलिया में शोषित समाज सम्मेलन सम्मेलन की तैयारी हो रही है और ये एक बहुत बड़ा कार्यक्रम है जिसमें हर वर्ग के, हर समाज के लोगों को का जमावड़ा होगा और भारी संख्या में शोषित समाज के लोग आएंगे। और इस कार्यक्रम का उद्देश्य ये है कि शोषित समाज सम्मेलन में शोषित समाज की बात होगी। सोच ये है कि जिस समाज की को सदियों से सताया गया, जिस समाज को सदियों से तरक्की और उन्नति के अवसर नहीं मिले, उस समाज को लेके आगे बढ़ा जाए। इसी बात को लेके शोषित समाज सम्मेलन का आयोजन हिस्सेदारी मोर्चा के तत्वावधान में किया जा रहा है बलिया में चार दिसंबर को।
जी कुशवाहा जी, जिस तरीके से आपने अभी बताया कि शोषित समाज को लेके आप ये सम्मेलन करने वाले हैं, क्या ये सम्मेलन सिर्फ आपका सिर्फ बलिया में ही रहेगा या आप कुछ अन्य शहरों में भी इस तरीके के सम्मेलन करने का आपका आगे का कोई प्लान है?
इस तरह के आयोजन हिस्सेदारी मोर्चा भाजपा गठबंधन के तत्वावधान में पूरे प्रदेश में किए जाएंगे। खासतौर से पूर्वांचल के ज़्यादातर जिलों और मंडलों में हम लोग इस तरह के सम्मेलन की तैयारियां कर रहे हैं और इसका काफ़ी बड़ा असर पड़ेगा समाज को उन्नति के रास्ते पर ले जाने में।
अब हमारे साथ संयोजक रामधानी बिंद जी से हम जानना चाहेंगे कि क्या इस सम्मेलन से बीजेपी को क्या किसी तरीके का फायदा पहुंचेगा? क्या आपको लगता है कि आप बीजेपी को, जिस वजह से आप बीजेपी में शामिल हुए हैं, बीजेपी से आपने गठबंधन किया है, क्या आपको लगता है कि इससे बीजेपी को फायदा होने वाला है?
सबसे पहले prime tv को प्रणाम करता हूँ।
देखिए, जो हिस्सेदारी मोर्चा है, हिस्सेदारी मोर्चा हम लोग दस घटक दल लोग हैं, जिसमें सुनील कुशवाहा जी, महेंद्र प्रजापति जी और हमारे एटा से हैं कृष्ण गोपाल कश्यप जी, बाबूलाल राजभर जी, चंद्रमा बनवासी जी, महेंद्र प्रजापति जी, ज्ञानेंद्र निषाद जी, चंदन सिंह चौहान, जो ये दस जाति के लोग हैं। यह आज उत्तर प्रदेश की राजनीति में जाति समीकरण चल रहा है। और रही बात भारतीय जनता पार्टी से हमारा गठबंधन सत्ताईस तारीख को हुआ इन दसों पार्टी का, और जिसमें साथ में अभी हाल में ही दो पार्टी कुशवाहा जी और मा, मानवेंद्र आपके आर एन चौधरी मानव जी भी, वो भी गठबंधन में शामिल हो गए, मतलब दस लोग हो गए हैं। तो इसमें दस लोग की राजनीति जो भारतीय जनता पार्टी की सोच है, सबका साथ सबका विकास, यही एक भारतीय जनता पार्टी की इनकी सोच है कि सभी छोटी छोटी जातियों को वो सम्मान देती है और उन, उनके हक अधिकार के लिए काम करती है। आज पूरे देश में देखा जाए कि जब से आज़ादी हुई है, आज़ादी के बाद से चाहे कांग्रेस हो, चाहे सपा हो, चाहे बसपा हो, ये और तो अति पिछड़े शोषित समाज का लेने का काम करती है, लेकिन जब हिस्से की बात आती, चाहे बिंद की बात हो, केवट की बात हो, निषाद की बात हो, मुसहर की बात हो, प्रजापति की बात हो, नाई लोहार की पाल हो, उनका वोट तो लेती है लेकिन इन्हें हिस्सा नहीं देती है। लेकिन हिस्सेदारी मोर्चा की जो हमारे दसों राजनीतिक पार्टियां हैं, यह लोगों से भारतीय जनता पार्टी ने गठबंधन करके यह दिखा दिया है, सही में भारतीय जनता पार्टी यह शोषित अति पिछड़ों की हितैषी है और इन मोर्चे से भारतीय जनता पार्टी को पूरा पूरा फायदा होगा और पूर्वांचल नहीं पूरे उत्तर प्रदेश में फायदा होगा, जिसका आपको आगाज जैसे आज तमाम पार्टी, चाहे कांग्रेस भी हो, चाहे बीजेपी भी हो, सॉरी, सॉरी सपा भी हो, तमाम राजनीतिक पार्टी कर रही है। हम लोग बीजेपी के सहयोगी दल गठबंधन के साथ में काम कर रहे हैं, जिसका चार दिसंबर को बलिया की धरती पे हम लोग शोषित समाज अति पिछड़ा महासम्मेलन कर रहे हैं। वह सम्मेलन आपको बताएगा कि शोषित समाज के हक अधिकार के लिए और हिस्सा लेने के लिए कितने भारतीय जनता पार्टी से लोग जुड़ते हैं। जिसे अखिलेश जी कहते हैं या जो उनके घटक दल कहते हैं कि इस बार खदेड़ा होगा, खदेड़ा होगा, उन, उनका खुद का ही खदेड़ा अखिलेश जी का हो जाएगा। और हिस्सेदारी मोर्चा के आने से भारतीय जनता पार्टी की सीटें 300 प्लस हो जाने वाली हैं।
जी, अभी आपने जिस तरीके से रामधानी जी, जिस तरीके से अभी आपने अखिलेश यादव की बात की है, वहीं अखिलेश यादव भी लगातार विजय रथ यात्रा निकाल रहे हैं, वो भी अलग-अलग जगह जा जाके विजय रथ यात्रा करने वाले हैं। तो आपको लगता है कि उनकी विजय यात्रा आने वाले 2022 के लिए सफल हो पाएगी?
ठीक है, और राजनीतिक मामला है और जैसे वो विजय रथ, हर राजनीतिक पार्टी अपना अपना कुछ एजेंडा लेके चल रही है, लेकिन वो हवा में है। उन्होंने गठबंधन के नाम पे तो बहुत से लोग को मिला लिया है, लेकिन गठबंधन के नाम पे सिर्फ उनका एक सगुफा है, वो सिर्फ लोग लोग को लालच देने का काम कर रहे हैं। उनका गठबंधन जो जमीनी स्तर पे नहीं है। और भारतीय जनता पार्टी की जो हम लोग हिस्सेदारी मोर्चा दस घटक दल है, आज भारतीय जनता पार्टी की जितने हम घटक दल के दसों नेता हैं, वो टीवी पे, मीडिया पे, न्यूज़ पे भारतीय जनता पार्टी हमें प्रमोट कर रही है और समाज में दिखा भी रही कि यह बीजेपी के पास, माननीय योगी आदित्यनाथ जी के पास यह शोषित समाज, अति पिछड़े समाज के नेता उनके कंधे से कंधे मिलाकर योगी जी को हम लोग फिर से 2022 में मुख्यमंत्री बनाने का काम करेंगे, क्योंकि अखिलेश जी यादव आज उन्हीं को साथ में ले रहे हैं। जी उन, जब उनकी सरकार थी, जब कोई वैकेंसियां निकलती थी तो उन्हीं के एक जाति के समीकरण के लोग भर्ती होती थी, या उनके समाजवादी पार्टी के जो गुंडे होते थे अन्य छोटे अति पिछड़े समाज पे मतलब आ, अपनी दबंगई दिखाते थे। आज क्या अखिलेश जी को ऐसी कौन सी वो आ गई कि आज छोटी छोटी पार्टियों के उन्हें मतलब याद आई।
जी अच्छा, सुनील जी ये बताइए कि आप क्या जो आपका जो शोषित समाज सम्मेलन होने वाला है उसमें क्या मेन मुद्दा रहेगा आपका, किन बातों को लेकर आप उस सम्मेलन में उतरेंगे, किन बातों पर आपका ज्यादा ध्यान रहेगा उस पर?
मेन मुद्दा शोषित समाज सम्मेलन का ये है, देखिए ऐसे सामाजिक सम्मेलन पहले भी होते रहे हैं, लेकिन उनमें और हम लोगों के द्वारा जो हिस्सेदारी मोर्चा के द्वारा जो शोषित समाज सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है, इसमें बहुत बड़ा फर्क है। आज हम लोग हिस्सेदारी मोर्चा के तत्वावधान में और हिस्सेदारी मोर्चा के बैनर तले जो शोषित समाज सम्मेलन आयोजित करने जा रहे हैं, ये दस घटक दलों के द्वारा एक बहुत बड़ा जमावड़ा वहाँ होने जा रहा है। और इसमें जो है सत्ताधारी दल जिसके साथ हम लोगों का बीजेपी के साथ गठबंधन है, इनके भी भागीदारी होगी। और जो समाज आज हाशिए पे चला गया था सदियों से, मतलब सैकड़ों सालों से ये समाज को पिछाड़ा गया, सताया गया और इनके हक और अधिकार को उनका हक हिस्सा नहीं मिला, इनको पर्याप्त सम्मान नहीं मिला। तो तमाम राजनीतिक दलों ने इनको छला है, भले ही सरकारें रही हैं, दूसरे दलों की भी सरकारें रही हैं, लेकिन इनके वोट बैंक को तो इस्तेमाल किया गया, लेकिन इनकी ग्राउंड स्थिति को सुधारा नहीं गया। चाहे शिक्षा से संबंधित बात हो, चाहे हेल्थ सिस्टम को हो, गरीबों के लिए आज बहुत सारी दिक्कतें हैं। खासतौर से शोषित समाज में किसी जाति वर्ग की बात खासतौर से नहीं है, लेकिन फिर भी एक खास तबका, समाज का एक खास तबका हमेशा से पिछड़ गया था। उस तबके को हम लोगों ने हिस्सेदारी मोर्चा के तहत एक गठबंधन करके आज एक फोरम दिया है। माननीय केवट रामधनी बिंद जी के नेतृत्व में ये हिस्सेदारी मोर्चे का गठन किया गया, जिसके आप संयोजक हैं और हम लोग सह संयोजक हैं और पूरी टीम एक मुस्तैदी से काम कर रही है। और जो इसमें हम लोग किसान, गरीब, मजदूरों के भी बात, हक की बात कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि किसी खास जाति की बात वहाँ होगी, लेकिन शोषित समाज में सभी लोग आते हैं। कुछ खास जातियों का ज़्यादा शोषण हुआ है तो उनके हक हिस्से की बात हम लोग पहले वहाँ उठाएंगे, क्योंकि बीजेपी के साथ गठबंधन है तो केंद्र और राज्य में भी दोनों सरकारें हैं, तो आज गठबंधन के माध्यम से हम लोग इन पर आवाज़ उठाएंगे। सम्मेलन में प्रमुखता से इनके मुद्दों को हम लोग रखेंगे।
जी अच्छा, ये बताइए रामधानी जी, जिस तरीके से अभी आप जो सम्मेलन की बात कर रहे हैं कि आप शोषित समाज के लोगों पर बात करने वाले हैं, तो हम ये है क्योंकि और अन्य पार्टियां भी इस तरीके के मुद्दों को लेकर बात कर रही हैं और उन मुद्दों को बात कर रहे हैं, तो इसमें किस तरीके से अलग होगा, किस तरीके से फर्क होगा जो विपक्षी दल के सम्मेलन है और आपके दल के जो सम्मेलन है, वो दोनों, क्योंकि हर कोई इस तरीके के शोषित वर्ग को लेकर चल रहा है और उस पर फोकस कर रहा है, तो आपका और उनके में क्या फर्क देखा जाएगा?
देखिए, हिस्सेदारी मोर्चा और जो विपक्ष में जो मोर्चे हैं और जो विपक्ष के जो मोर्चे हैं, आज क्यों शोषित समाज की याद आई? जब उनकी चाहे सपा की सरकार हो चाहे बसपा की सरकार हो, जब उनकी सरकारें थी तब उन्हें इन शोषित समाज की याद क्यों नहीं आई? आज ऐसी क्या जरूरत पड़ेगा इन शोषित समाज की? जब उनकी सरकारें होती थी, चाहे नौकरी हो, चाहे कोई पुलिस विभाग में हो, चाहे तमाम जो भी चीज़ें होती उनमें तुमको हक अधिकार नहीं मिला। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा शोषित समाज के बारे में सोचा है और उनके हर अधिकार के बारे में। अभी देखिए, तमाम योगी जी और मोदी जी के नेतृत्व में तमाम विकास है। आज जैसे मुसहर जैसे समाज को भी उन्होंने हमारे गठबंधन में लेने का शामिल किया है। आज आज़ादी के बाद किसी भी राजनीतिक पार्टी ने मुसहर समाज को नेता बनाने का काम नहीं किया है, लेकिन हिस्सेदारी मोर्चा ने चंद्रमा बनवासी को, मुसहर आंदोलन मंच को अपने अपने मोर्चे में शामिल करके और उस चंद्रमा बनवासी जी को भारतीय जनता पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष माननीय स्वतंत्र देव सिंह जी ने उन्हें उनकी तारीफ की है कि उन्होंने कहा कि आप इस मोर्चे के लोगों ने एक ऐसे समाज को ऊपर लिया है जिसका आज तक आज़ादी के बाद कोई सुनवाई नहीं होती है। इस तरह ये मुझे हमें पूरा विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी ही हिस्सेदारी मोर्चा के साथ आने वाले समय में जो शोषित है अति पिछड़े समाज के लोग हैं उनका उत्थान करेगी करेगी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अभी हमारे साथ prime tv के चुनावी चर्चा में हमारे साथ मौजूद थे हिस्सेदारी मोर्चा के संयोजक रामधानी बिंद और सह संयोजक इंजीनियर सुनील कुशवाहा, जिनसे हमने बात की आने वाले 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर। इन्होंने बताया कि अभी 4 तारीख को एक शोषित समाज सम्मेलन करने वाले हैं, जिसपे वो शोषित समाज के लोगों को साधने वाले हैं, जिसके चलते उन्हें लगता है कि आने वाला 2022 का चुनाव उसकी वजह से वो अपने पक्ष में कर पाएंगे। उम्मीद है आपको ये चुनावी चर्चा काफी पसंद आई होगी। अगले जानकारी के लिए आप देखते रहिए prime tv. नमस्कार।